कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब असलाव लेकुम रह्मुत लेवा बरकातू दोस्तों आज ये फेस्बुक लाइव आकर के बताने की मनशा यह थी कि जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी कहा था कि मुझे इस देश के कानूं पर पूरा बरोसा है और मुझे इंसाफ मिलेगा और देखिए वही हुआ कि याने खच्चाई की जीत हुई और अलमदुल्ला मुझे याने बेल ग्रांड कर दी गई है जो जूटे केस मुझे लगाए गए उसके अगेंस में और इंशाल्लाव ताला मैं मुम्रा दो-चार दिन के अंदर जेतना जल्दी हो करने की प्लानिंग में या उसके साथ जो करमचारी मिल करके मुझे केस बूक करना है क्यूंकि जो लड़ाई हमने शुरू की थी कब्रस्तान को ले करके जो इन लोगों किया है कब्रस्तान की बिल्डरों को कुछ 15 तका दलाली पर जो यह दलाली करता है यह दलाली करके जो बेच रहा है उसके लिए रोकने के लिए मुझे पर केस बराने की ब्लानिंग है हम लोगों को कुछ लोगों से पता चला है वहां के इसलिए दो-चार दिन का टाइम और जाएगा इंशलो ताला कल परसु जैसा भी हो में मुम्रा पहुच जाओंगा और फिर से एक बार और बोलना चाहूंगा कि जैसा देश के कान में पर हमको भरोसा था और वाईसे ही हम लोगों के साथ इंसाफ हुआ है तो डेर से ही सही लेकिन हमको नियाय मिला है और हमको बेल ग्रांड की गई है यह जानते हुए कि हम लोग इसमें दोशी नहीं है उनको भी पूरा भरोसा है इसके लिए हमको बेल ग्रांड की और हम आगे प्रूफ करेंगे देखिए अभी भी मैं जानता हूं कि केस चलेगा और मुझे पता है जो भी कल्प्रिट रहेगा इंशालों उसको जेल भी होगी और उसको सजा पूरी तरीकी से मिलेगी अगर मैंने कोई गुना किया तो मु किसी ने आकर के कुछ गाना गाया है दूसरों को चोर बता रहा है यह बता रहा है खुद क्या है कबरस्तान चोर है भाई तेरी तरह तो इतने बड़ा ड्रामे बाज नहीं है इतने अच्छी आवाज भी ने लेकिन पुछ एक लाइन हमने भी बनाई है ज़रा आप लोगों ता महीना आवाम करेशोर मुमरा का आमदार है कबरस्तान का चोर आ रहा हूँ मुमरा खोलूंगा तेरी पोल मुमरा मेरे साथ बोलेगा आमदार है कबरस्तान का चोर बिल्डरों को तुने कबरस्तान का किलियर प्लोट दिलाया मुम्रा वासियों को दल दल में है दफनाया होने दे बारिश खुलेगी तेरी पोल मुम्रा की आवाम बोलेगी तु है कबरस्तान का चोर आ रहा हूं मुम्रा खोलूंगा तेरी सारी पोल मेरे साथ मुम्रा वासि बोलेंगे तु है कबरस्तान का चोर इंशाल्ला जो मेरे गाने में अलफास थे आंदो पूरे करप्शन खोलूंगा इसके कि किस तरीके से आने हमारी आवाम को दलदल में दफना रहा दर्थ के तहट उस दिन तीन सवाल पुछने गया था आज भी मैं अपने तीन सवाल पर कायम हूँ कि वह तीन सवाल के जवाब देने के बताए बजाए मुझे जूटे केस लगा दिये गए इतने गंबिर याने इल्जामत लगाए गए कि अगर मैं उस रात मुझे अगर वह सदिकारी ने नहीं बता होता और मैं वहां से नहीं भागा होता तो आज मैं जेल में हूता और शायद इन सवालात के जवाब दे देना झाल और जब हमको ० से कबरस्ता нов साव निया यह मेरा पहला सवाल था और जो श्लाडर ऑस पास तो बाकी कि यहांने हमारे 12 एकर का और जहां पर 5 एकर का कब्रस्तान तायने वह 5 एकर याने 12-5-17 एकर का क्या उसका जवाब दे दूसरा सवाल कि अगर याने इसमें बारिश से पानी भरेगा दलडल जगा हमेशा दलडल होती है जैसा मुंसी पालडी ने लिखित में दिया है कि वह दलडल की जगा है अगर वहाँ दलडल हो जो मरूं को दफनाया जाएगा उसका गुनेगर कौन होगा उसका जिम्मेदार क में आकर के अगर कब्रस्तान का जी स्टैम कोट से थाबित करूंगा प्याइल दाखिल कर रहा हूं मैं अभी मेरी नाम आ घया खुल के पेपर पे तो है हमको तो पता है पेपर पे जिस्टैम लांगा तो आवाम के बीच में आकर मूं काला करूंगा यह वादा है मेरा यह सै झाल झाल